Intext question number 2.3 remind करा देता हूँ, ये पेज नंबर आपको 36 पे मिलेगा जो कि NCERT की नई बुक पर है। क्वेश्चन है आपके पास, consult the table of standard electrode potential and suggest three substances that can oxidize ferrous iron under suitable condition. कौन सी भाई टेबल की बात की जा रही है आपसे, तो इसको भी हम जानते हैं अभी यहाँ पर। तो देखिए सबसे पहले, उससे पहले हम यहाँ पे बात करेंगे कि यहाँ पर ऑक्सीडाइज करा जा रहा है किसको, ferrous आयरन को, ठीक है। तो ferrous आयरन को जब ऑक्सीडेशन होता है तो उसमें क्या रिएक्शन होती है, तो आप जानते हैं कि जब किसी चीज़ का ऑक्सीडेशन होता है तो उससे इलेक्ट्रॉन क्या होती है, लूज होती है। तो यहाँ पे जब ferrous आयरन का oxidise किया जाएगा तो it means कि ferrous आयरन जो है वो इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, लूज करेगा, क्योंकि तभी वो oxidise होगा। Oxidise का मतलब होता है लूज ऑफ इलेक्ट्रॉन। तो जब आप यहाँ से इलेक्ट्रॉन लूज कराएंगे तो इलेक्ट्रॉन जब किसी चीज़ से निकलते हैं तो पॉजिटिवली चार्ज क्या होते हैं, गेन बढ़ते हैं आपके। देखिए किस तरीके से, अगर मैं यहाँ दो पॉजिटिव और दो नेगेटिव ले लूँ और इस केस में अगर मैं यहाँ से इलेक्ट्रॉन को निकाल दूँ तो यहाँ से अगर इलेक्ट्रॉन निकलेंगे तो एक इलेक्ट्रॉन बचेगा इस पर, तो एक इलेक्ट्रॉन बचेगा तो पॉजिटिव की संख्या क्या होगी, बढ़ जाएगी। तो इलेक्ट्रॉन लूज होने से पॉजिटिव चार्ज क्या होता है, बढ़ता है। तो यहाँ पे अभी पॉजिटिव चार्ज टू है, अब यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज कितना हो जाएगा, एक इलेक्ट्रॉन निकलने से एक पॉजिटिव चार्ज और इंक्रीज हो जाएगा, that means three, three plus हो जाएंगे। तो यहाँ पे जो ये टू प्लस है, टू प्लस जो ferrous जो एफ ई है वो कहलाता है आपका ferrous आयन, और ये आपका क्या हो गया, फेरिक आयन। तो जब भी आपका oxidise ferrous आयन की बात होगी तो इसका मतलब होगा कि ferrous आयन कन्वर्ट होगा किसमें, फेरिक आयंस में, बाय लूजिंग इलेक्ट्रॉन्स। तो यहाँ तक की कहानी हमें समझ में आ जाती है, लेकिन आपसे कहा क्या जा रहा है भाई, कि कहा जा रहा है कि आपको थ्री सब्सटेंस ऐसे बताने हैं जो इसका क्या कर सके, oxidise कर सके, और वो भी अंडर सुटेबल कंडीशन से। अब देखिए जो मैंने अभी इन्होंने कहा था कि कंसल्ट द टेबल, तो कौन सी भाई ये टेबल है। अच्छा मैं एक चीज़ और बता दूं, जब ferrous से फेरिक आयन कन्वर्ट होगा तो उस केस में जो इसका यहाँ पे ईएमएफ होगा इसका, तो वो कितना होगा, minus zero point seven seven volt. अब भाई सर आप सोच रहे होंगे कि सर ने ये क्या जादू कर दिया, ये भाई कहाँ से आ गया, इसकी क्या कहानी है। तो इसकी कहानी के लिए चलिए मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, तो कुछ इसको देख के शायद आपको कुछ याद आ जाएगा। क्या याद आ जाएगा बच्चों, ये आपकी क्या है, NCERT की टेबल है। NCERT बुक्स में ये टेबल बनी हुई है। कहाँ बनी है, ये बनी है आपकी न्यू जो अभी कोर्स चेंज होके नई बुक आई है NCERT, ये उसके पेज नंबर 37 पे आपको मिल जाएगी। और ये टेबल किसके लिए है, standard electrode potential के लिए, जो कि अंडर एक कंडीशन में आपकी बनाई गई है 298 केल्विन को लेके। तो देखिए यहाँ पे मैं टेबल क्यों दिखा रहा हूँ, आप यहाँ देखिए ये वाली Fe2 और Fe3 की कहीं कुछ आपको दिखाई पड़ रहा है तो मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पे मैंने भी हाईलाइटर से इसको हाईलाइट किया टेबल में, तो यहाँ पे Fe3 ion electron को गेन करके क्या बना रहा है, ferrous आयन बना रहा है। तो यहाँ पे देखिए क्या है, 0.77 वोल्ट। तो यहाँ पे रिएक्शन इसकी उल्टी लिखी हुई है, क्या लिखी है यहाँ पे Fe3 plus और ये माइनस हो जाकर अगर प्लस कर दे, इलेक्ट्रॉन गेन कर ले, जब इलेक्ट्रॉन गेन करेगा तो पॉजिटिवली चार्ज क्या होगा, कम होगा, तो यहाँ पे आपका क्या बनेगा, टू प्लस। इस केस में यहाँ पे ये टेबल में ये वाली इक्वेशन दे रखी है, तो यहाँ पे आपका देखेंगे ईएमएफ आपको कितना दे रखा है, स्टैंडर्ड ईएमएफ दे रखा है आपको यहाँ पे 0.77। तो ये, ये आपका क्या हो रहा है, रिडक्शन हो रहा है, क्योंकि यहाँ पे इलेक्ट्रॉन क्या हो रहे हैं, गेन हो रहे हैं। तो रिडक्शन के केस में इसका जो ईएमएफ है 0.77 वोल्ट है, और अगर इसी का हम रिवर्स कर दे तो ये यहाँ पे पॉजिटिव साइन से किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, आपका नेगेटिव में हो जाएगा। तो आपको समझ में आ गया होगा कि जब ferrous आयन से फेरिक आयन कन्वर्ट होते हैं तो ऑक्सीडेशन के केस में ईएमएफ कितना होता है, minus zero point seven seven volt. और अगर यदि हम इसको रिवर्स करके लिख दें तो यहाँ पे इसका रिडक्शन जो वोल्टेज होगा वो कितना होगा, 0.77। अब देखिए आपसे कहा जा रहा था कि भाई इसका हमें क्या कराना, oxidise कराना है। तो oxidise कराने के लिए तीन हमें क्या लिखने हैं, सब्सटेंस लिखने जो उसका करा सके। तो इसका ऑक्सीडेशन तब होगा जब हमारे पास रिडक्शन वोल्टेज कितना होगा, 0.77 वोल्ट होगा या इससे ज़्यादा। तो देखिए इस टेबल पे हम चेक करेंगे कि ये जितने भी इसके अगर ऊपर की तरफ चले, मैं एरो से दिखा रहा हूँ, ऊपर की तरफ चल रहे हैं, तो ये सारी वैल्यू क्या हो रही है, 0.77 से बढ़ रही है। तो ऊपर के कोई भी तीन एलिमेंट आप पकड़ के बैठ जाइए, कोई भी तीन आंसर, क्योंकि आपसे पूछा जा रहा था भाई तीन सब्सटेंस बताने हैं जो इसका oxidise करा, तो ये सारे के सारे क्या करा सकते हैं, इसका ऑक्सीडेशन करा सकते हैं। तो इसमें कोई भी जो आपको अच्छा लगता है वो तीन आंसर आप लिख सकते हैं। मेरे को तो भाई ये अच्छा लगता है C R two O seven कहाँ पर मिलेगा, तो देखिए भैया ये यहाँ से लिया मैंने, और इसका जो यहाँ पे कहने का मतलब ईएमएफ है वो आपका 1.33 है, जो कि इससे ज़्यादा है। दूसरा मैंने लिया भाई क्लोरीन गैस। क्लोरीन गैस कहाँ पे है आपकी, क्लोरीन गैस जस्ट इसके ऊपर है, उसका भी ईएमएफ ज़्यादा है। बी आर टू कहाँ पे है, बी आर टू ये है। तो कोई भी आप इसमें से तीन सजेस्ट करने के लिए कहा गया था तो कोई भी तीन लिख सकते हैं। तो I hope ये आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए।